DM एसपी तो आपने कई देखे होंगे, लेकिन fatehpur की एक DM साहिबा ऐसी हैं जिनको थप्पड़बाज DM कहा जा रहा है। और वो क्यों कहा जा रहा है वो इन तस्वीरों से आप समझ लीजिए।
एक महिला खड़ी है और तुमको धक्का मुक्की करके तुम आगे बढ़ रहे हो। कौन है तू? कौन है तू?
वो एक कार्यालय में निरीक्षण करने गई हैं। fatehpur में एक डूडा जगह है, डूडा ऑफिस में वो निरीक्षण करने गई थी। यूपी का fatehpur वैसे भी काफी फेमस है। वो जब उस कार्यालय में निरीक्षण करने पहुंचती हैं तो ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं, जिस लड़के को वो थप्पड़ जड़ रही हैं, ये कहते हुए कि तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा है मैं खड़ी हूं। अब मैं मतलब समझ लीजिए,
मैं खड़ी हूँ, क्या दिमाग खराब है?
एक DM का ये अभिमान, और वो भी, वो कौन है पता है आपको? वो जो लड़का है जिसको ये थप्पड़ जड़ रही है, जो आदमी दिख रहा है तस्वीरों में, वो फरियाद लेकर गया था। DM साहिबा के साथ एसडीएम और जिले के तमाम अधिकारी मौजूद होते हैं। अब DM भाई जिले का मालिक होता है, वहां के पुलिस वालों को कहती हैं इसको बिठा लो, तो पुलिस वाले बिठा लेते हैं। उसके बाद पूरा वीडियो जब आप ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि DM साहिबा के दिमाग में पावर की कैसी हनक है, कुर्सी की कैसी हनक है। जिनको जनता की समस्याएं सुलझाना था वो जनता से इस तरह पेश आ रही हैं। हो सकता है ये DM लखनऊ पहुंचे तो कोई एक्शन भी हो जाए। ये DM साहिबा कौन है, जरा इनके बारे में आपको बता देते हैं। इनका नाम है सी इंदुमति, 2012 बैच की आईएएस ऑफिसर हैं, तमिलनाडु की रहने वाली हैं। और ये पहली बार नहीं है जब इनका इस तरीके का वीडियो आया है। इससे पहले एक बीजेपी विधायक से ये भिड़ गई थी और उसके बाद बीजेपी विधायक ने ये कहा था कि जो किट अट्ठाईस सौ रुपये में मिलना चाहिए था वो निन्यानवे सौ पचास रुपये यानी कि दस हजार रुपये में DM साहिबा के जरिए लोगों को मिल रहा था। तो सवाल इस बात का था कि इसमें भ्रष्टाचार क्यों हो रहा है। जब ये शिकायत लखनऊ तक पहुंची, cm yogi को लेटर लिखा गया था, तब DM साहिबा वहां से हटा दी गई थी। उसके बाद अब ये वीडियो इनका सुर्खियों में है। हालांकि सी इंदुमति के बारे में लोग कहते हैं कि ये एक ऐसी DM है जो समस्याओं को टालती नहीं है, बल्कि मौके पर उसका समाधान करती हैं। और जहां ये गई थी, जिस जगह का ये वीडियो आपको दिख रहा है स्क्रीन पे, उस जगह से भी भ्रष्टाचार की ही शिकायत आ रही थी। वहां कई लोग पकड़े गए। अचानक इनके छापा मारने से अफरा तफरी मच गई, लोग भागने लगे। कुछ खबर ऐसी थी कि कई लोग पैसे लेकर इधर-उधर काम कर रहे हैं। जिसके बाद DM साहिबा ने जब छापा मारा तो कुछ लोग पकड़े गए। और उसी बीच जब वो अधिकारियों से बात कर रही थी तो ये आदमी उनके पास से होकर गुजरता है। ऐसा लगता है कि DM साहिबा को वो धक्का दे देता है और उसके बाद DM साहिबा भड़क उठती हैं। वो क्या कहती हैं, आप वीडियो में दोबारा सुनिए।
मैं खड़ी हूँ, क्या दिमाग खराब है। एक महिला खड़ी है और तुमको धक्का मुक्की करके तुम आगे बढ़ रहे हो। कौन है तुम? कौन है तुम? क्या काम से आए हो? कुछ भी और कोई महिला खड़ी है काम में तुम ऐसे जाओगे और बस क्या तुम क्यों आए हो?
वो ये तक कहती हैं कि मैं यहां खड़ी हूं, एक महिला को इस तरह धक्का देकर जाओगे। धक्का देने वाली बात वाकई सोचने वाली है। अगर कोई ऑफिसर नहीं भी खड़ा हो, एक सामान्य आम आदमी खड़ा हो, एक सामान्य महिला खड़ी हो, तो भी आप धक्का देकर किसी ऑफिस में कैसे आगे बढ़ सकते हैं? ऑफिस छोड़िए, सड़कों पे भी इस तरीके का व्यवहार नहीं करना चाहिए। ये गुस्सा जायज था, लेकिन थप्पड़ जड़ना एक फरियादी को समझ नहीं आता। उसके बाद जब ये वीडियो वायरल होता है तो पुलिस वालों की सफाई भी सामने आती है। पुलिसकर्मी ये बताते हैं कि जो आदमी वहां आया था, जिसको DM साहिबा ने गुस्से में बोला है, वो पहले सर्वेयर का काम करता था, भ्रष्टाचार की वजह से उसकी कुर्सी चली गई थी, उसके बाद वो किसी मामले की शिकायत लेकर पहुंचा था। अब आप इस वीडियो पर क्या कहेंगे, कमेंट करके अपनी राय दीजिए। क्या आपको अपने जिले में ऐसे थप्पड़बाज DM चाहिए या फिर इसके लिए इन पर एक्शन होना चाहिए?